ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है kangaroomothercare. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं हमारा preventive medicine in obstetrics, paediatrics and geriatrics वाले चैप्टर का अगला topic, that is kangaroo mother care. ठीक, अब भाई kangaroomothercare या kangaroomothercare जो होता है ये कब शुरू किया गया था? तो kangaroomothercare जो है वो कोलंबिया में 1979 में इसकी शुरुआत हुई थी। किसने की थी? इसको शुरू किया था डॉक्टर हेक्टर मार्टिनेज और एडजर रे ने। किसके रिस्पॉन्स में, किस चीज़ के रिस्पॉन्स में? उन्होंने देखा था कि बहुत ज़्यादा हाई रेट ऑफ इन्फेक्शंस और हाई रेट ऑफ मोर्टेलिटी मिल रहा था किन बच्चों में? लो बर्थ वेट के बच्चों में। तो लो बर्थ वेट के बच्चों को मरने से बचाने के लिए, that is mortality rate कम करने के लिए, और इन्फेक्शंस से बचाने के लिए, that is मॉर्बिडिटीज से बचाने के लिए डॉक्टर हेक्टर मार्टिनेज और एडजर रे ने 1979 में कोलंबिया में kangaroomothercare की शुरुआत की थी। तो kangaroomothercare जो होता है या kangaroomothercare जो होता है वो बेस्ट ऑप्शन होता है किस बच्चे की देखभाल करने के लिए? लो बर्थ वेट बेबीज़ की देखभाल करने के लिए kangaroomothercare सबसे बेस्ट ऑप्शन है। अब सवाल ये उठता है लो बर्थ वेट बेबीज़ क्या होते हैं? तो हमने अपने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि भाई लो बर्थ वेट बेबीज़ वो होते हैं जिनका बर्थ वेट 2.5 केजी से कम हो, यानी कि जब बच्चा पैदा होता है तब अगर वो 2.5 किलो से कम का है तो उसको लो बर्थ वेट बेबीज़ होते हैं। और इन लो बर्थ वेट बेबीज़ की केयर करने के लिए सबसे अच्छा तरीका होता है kangaroomothercare. ये देखो, ये वाले बच्चे को देखो, एकदम दुबला पतला सा है, लो बर्थ वेट हुआ था, इसीलिए माँ इनको लो बर्थ वेट बेबी को kangaroomothercare दे रहे हैं। अब जो kangaroomothercare होता है ना, उसके मुख्यतः चार कंपोनेंट होते हैं, मुख्यतः चार मेन कंपोनेंट होते हैं। कौन-कौन से? सबसे पहली चीज़ तो होती है भाई skin to skin positioning of the baby in mother's chest. इसको kangaroomothercare क्यों बोला है? कैंगरू को देखा है, सामने की तरफ एक पाउच होता है जिसमें वो बच्चा लिए रहती है। वैसे ही जो मदर होती है वो स्किन टू स्किन कांटेक्ट करती है बच्चे का, उसको कहते हैं kangaroomothercare. मतलब कि बच्चे को अपने सीने से लगाना, मदर्स के चेस्ट से बेबी को हमेशा कांटेक्ट में रखना, skin to skin contact positioning होती है।
अब इसके फ़ायदे क्या क्या हैं? सबसे पहला फ़ायदा तो है भाई साहब कि हाइपोथर्मिया से बच जाता है बच्चा। सेकंड है कि बॉन्ड बॉन्डिंग बनती है माँ और बच्चे के बीच में। थर्ड जो बहुत इंपॉर्टेंट है दैट इज़ ब्रेस्ट फीडिंग, जितनी जल्दी हो सके इनिशिएट कर देती है माँ और उसको कंटिन्यू भी रख सकती है। तो ये कुछ एडवांटेजेस हैं जो वाइवा में आपसे पूछ ले जाते हैं कि kangaroo Mothercare के एडवांटेजेस। तो हाइपोथर्मिया से बचाव, बॉन्डिंग बनती है माँ और बच्चे के बीच में, और ब्रेस्ट फीडिंग इनिशिएट भी कर सकती है और उसको कंटिन्यू भी कर सकती है माँ जितना चाहे। ठीक, तो ये तो पहला पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट वही जो हमने डिस्कस किया था कि बच्चे को एडिक्वेट न्यूट्रिशन मिल जाता है थ्रू ब्रेस्ट फीडिंग, क्योंकि माँ ने सीने से लगाया हुआ है, जब भी लगे कि बच्चा भूखा है माँ उस समय ब्रेस्ट फीडिंग करा सकती है। तो second is adequate nutrition through breast feeding. तीसरा है कि भाई according to kangaroo mother care हमको एम्बुलेटरी केयर प्रोवाइड करनी है माँ को डिस्चार्ज करने से पहले, जितना हो सके आप एम्बुलेटरी केयर प्रोवाइड कर दीजिए माँ को डिस्चार्ज होने से पहले। और सबसे आखिरी कंपोनेंट जो है Kangaroo Mothercare का, दैट इज़ माँ और बच्चे प्लस माँ और उसकी फैमिली को आपको सपोर्ट प्रोवाइड करना है डिस्चार्ज होने के बाद भी, कि ख्याल रखा जा सके वो जो लो बर्थ वेट बेबी था ना उसका। तो चौथा मेन कंपोनेंट क्या है, आपको माँ और उसकी फैमिली को सपोर्ट प्रोवाइड करना है जिससे कि माँ और उसकी फैमिली जो लो बर्थ वेट बेबी था उसका अच्छे से ख्याल रख सके। तो मुख्यतः चार कंपोनेंट होते हैं। ठीक है, पोजीशनिंग कैसे की जाती है, तो इस तरह से बच्चे को दोनों ब्रेस्ट के बीच में फ्रॉक पोजीशन में रखा जाता है और मुंडी एक साइड को रहती है। यहाँ पे इसके दोनों पाँव ऐसे रहते हैं फ्रॉक पोजीशन में, चेस्ट टू चेस्ट कांटेक्ट रहता है दोनों ब्रेस्ट के बीच में, मुंडी एक साइड को टिल्ट रहती है। That is kangaroo mother care की पोजीशनिंग। ठीक है, यहाँ पे आप देखो तो मुंडी एक साइड टिल्ट है, यहाँ पे दोनों पाँव फ्रॉक पोजीशन में होंगे, चेस्ट टू चेस्ट कांटेक्ट है। समझ गए? तो ये भी वाइवा में पूछा जाता है। ठीक, तो ये तो हो गए मेन चार कंपोनेंट Kangaroo Mothercare के। अब इनको याद कैसे करेंगे चारों कंपोनेंट को, तो देखो आ, आप याद कर सकते हो एस बी ए सपोर्ट। अब पब्लिक हेल्थ में या psm में एस बी ए का फुल फॉर्म क्या होता है? एस बी ए का फुल फॉर्म होता है स्किल्ड बर्थ अटेंडेंट। ठीक है, स्किल्ड बर्थ अटेंडेंट जो एस बी ए का फुल फॉर्म होता है। तो एक्चुअली में जब आप Kangaroo Mothercare दे रही है माँ बच्चे को, तो वो भी तो स्किल्ड बर्थ अटेंडेंट ही बन रही है एक तरह से, है ना। तो इस तरह से कोरिलेट करके आप याद कर सकते हो S B को सपोर्ट कर रहे हैं हम kangaroomothercare देके। माँ को एक तरह से स्किल्ड बर्थ अटेंडेंट बना रहे हो आप और उसके सपोर्ट के लिए आप kangaroomothercare दे रहे हो। मगर हमने ये S B A support word क्यों याद किया? वो इसलिए याद किया, S is for skin to skin positioning, B is for breast feeding, A is for ambulatory care and support is for support for mother and family. तो ये चार मेन कंपोनेंट होते हैं kangaroomothercare के। S is for skin to skin positioning, B is for breast feeding, A is for ambulatory care and S support is for support of mother and family. तो ये चार मुख्य कंपोनेंट हैं आपके kangaroomothercare के, ठीक। तो ऐसे आप याद कर सकते हो, ओके। तो इतनी चीज़ें एटलीस्ट आपको kangaroomothercare के बारे में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन की, तो भाई थ्योरी एग्जाम में इस पे वेरी शॉर्ट नोट आ जाता है, तो आपको एटलीस्ट वो चार कंपोनेंट तो बताते आने चाहिए। अगर मैं बात करूँ वाइवा की, तो वाइवा का पहला क्वेश्चन कि भाई kangaroomothercare किन लोगों, किन बच्चों का ख्याल रखने के लिए होती है मुख्यतः, तो लो बर्थ वेट बेबीज़ का। सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि भाई चार मेन कंपोनेंट कौन से होते हैं kangaroomothercare के। और एक और मेन क्वेश्चन कि भाई स्किन टू स्किन पोजीशनिंग जब आप करते हो तो क्या फ़ायदा होता है, तो वही जैसे हमने कहा कि हाइपोथर्मिया से बता, बचाता है, बॉन्डिंग बनती है माँ और बच्चे के बीच में, और जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी ब्रेस्ट फीडिंग शुरुआत करा सकती है और कंटिन्यूटी बनाए रख सकती है माँ ब्रेस्ट फीडिंग कराने के लिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको वाइवा में याद होनी चाहिए। अगर मैं बात करूँ एमसीक्यूज़ की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और वीडियो में, वो सभी पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज़ हैं। तो एक एमसीक्यू मेरे को यही मिला था कि कंपोनेंट कौन-कौन से होते हैं, तो एक कंपोनेंट तो जिसमें एमसीक्यू मिला था that was skin to skin positioning, second was breast feeding. तो ये कंपोनेंट्स पे भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है, ठीक। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको एटलीस्ट kangaroomothercare या kmc में पता ही होनी चाहिए। Thank you.